कमल के फूल और रोटी ने हमेशा देश को बाटने वालों को मुह तोड़ जवाब दिया है हम एक जूट रहेंगे तो कोई हमें कभी परास्तन नहीं कर पाएगा हर एक का प्रयास ही उत्तर प्रदेश को वो उंचाई देगा जिसका वो हमेशा से हगधार रहा है साथियों जब मैं पांच साल पहले चुनाओ के समय पस्ची में यूपी में आया था तो आप से कहा था कि यूपी के विकास के लिए हम कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेंगे इन पांच बर्षों में योगी जी के नित्रुत्व में यूपी सरकार ने पूरी इमानदारी से पूरी निश्चा से आपकी सेवा करने का यूपी के विकास का प्रयास किया है कोई भूल नहीं सकता है पांच साल पहले यूपी को लेकर क्या चर्चा होती थी पांच साल पहले दबंग और दंगाई ही कानून थे उन्ही का कहा ही शाचन का अदेश था पांच साल पहले व्यापारी लूडता था बेटी घर से बहार निकलने में गबराती थी और माफिया सरकारी समरक्षण में खुले आम घुमते थे पस्चीमी यूपी के लोग कभी नहीं भूल सकते कि जब ये खेत्र दंगे की आग में जल रहा था तो पहले वाली सरकार उत्सव मना रही थी उत्सव पांच साल पहले गरीब दलीत बंचीत पीछडों के घर जमीन दुकान पर अवैद कब्या ये समाजबात का प्रतीक था लोगों के पलायन की आए दिन खबर आती थी अफरान फिरोती रंगदारी ने मध्यंबर को व्यापारियों को तबाह करके रख दिया था पांच साल में योगी सरकार उत्तर प्रदेश को इन हालातों से बहार निकाल करके लाई है और ये कोई मामली काम नहीं है मैं भी सालों तक एक राज्य का मुख्यमंत्री रहा हूँ इतने कठीन परिस्तितियों से प्रदेश को बहार लाना दंगों से मुक्त कराना शांति और सुक की जिन्दगी का विस्वात प्यादा करना साथियों आज यूपी का किसान हो कर्मचारी हो व्यापारी हो या फिर माताए बहने बेटिया सभी को सुरक्षा और सम्मान मिल रहा है जो माफिया और गुन्डे खुद को कानून से भी बड़ा मानते थे यूपी की भाजपा सरकार ने उन्हें कानून का मतलब समझा दिया है और इसलिए आज चुनाव के इस माहोल में वो पूरी ताकत लगा रहा है कि किसी भी तरह जो गुन्डा गर्दी करने वाले लोग थे ना वो आउसर की तलास में कैसे भी करके उनको सत्ता में वापिस आना है ऐसी अनुकुल सरकार उनको चाहिए को उनको उनके अपने खेल खेलने में सुविदा हो हम यूपी में बडलाव के लिए खुद को खपा रहे हैं जबकि वो आप से बडला लेने की ठान कर बैठे हैं इन लोगों ने जिरे टिकर दिया है उनकी भाषा, उनका वैवार, उनका इतियास उनके कर्तुत, उनके कामरा में ये सारी उनके सबूत है ये बडला लेना ही हमेशा से उनकी सोच रही है और इसलिए मैं ये देख कर खुश हूँ कि उत्तर प्रदेश के लोग इन दंगाई सोच रखने वालों से बहुत सावधान हैं, बहुत सतर्क हैं उत्तर प्रदेश के जनता वो पुराने दिन वापिस नहीं चाहती है इन बदला लेने वालों के बयानों को देख कर यूपी के लोगों ने ठान लिया है कि इस बार पहले से भी जादा मतों से भाजपा को विज़ई बनाएंगे हमारा काम और उनके कारणा में उनकी कारस्तानी ये सब देख कर इस बार भी यूपी की जनता भाजपा को भरपूर आश्रिवाद देने आ रही है और इसमें भी जो हमारे फर्स्ट राइम वोटर्स हैं जो पहली बार मत्दान करने जा रहे हैं वे तो उत्सा और उमंग से भरे हुए हैं भाजपा की सरकार बना के लिए वो खुल करके भाजपा के साथ है पहली बार बोट डालने वाले जा रहे हैं यूआ भी इसको समझ रहे हैं कि अग यूपी को फिर से गुंडों माफियों के हवाले नहीं करना है सोचिये सात्यों जो लोग जो सत्ता खोने के अंद्विस्वास के कारण नोएड़ा जैसे यूआ आकांख्शाओं के छेत्र में आने से भी कत्राते हैं क्या वो यूआओं के सपनों का प्रतिजिद्व कर सकते हैं प्रतिजद्व कर्णाओं के प्रता हुआ्ड़ा जैसे यूआँ यूँए भ्रतिजिद्व है झाहिए यूआँ